बिहार में जितनी मुश्किलें एनडीए को बहुमत हासिल करने में हुई थी, उतनी ही मुसीबतें अब बिहार के मंत्रिमंडल के विस्तार में भी हो रही है। गठबंधन में सबसे ज्यादा सीटें हासिल करने के बावजूद मुख्यमंत्री पद जनता दल यूनाइटेड के नीतीश कुमार को देकर भाजपा ने सबका भरोसा तो जीत लिया था, लेकिन ये कयास तब से ही लगाए जा रहे थे कि जितनी आसानी से मुख्यमंत्री पद नीतीश कुमार को दे दिया गया है, आने वाले पांच साल उतने आसान नहीं होंगे। और अब ये बातें सच होती हुई नजर आ रही हैं। बिहार के मंत्रिमंडल का विस्तार विवादित होता नजर आ रहा है। बिहार में छोटे भाई का किरदार निभा रही भाजपा अब शायद एनडीए में बड़े भाई का रोल निभाना चाहती है। पहले जेडीयू से इनकी मेजोरिटी ले ली और अब उनके बड़े भाई का पद लेने की कोशिश कर रहे हैं। बताइए, आपको बता दें कि सरकार का गठन होने के बाद 17 नवंबर को ही मंत्रिमंडल की बैठक हुई थी। मंगलवार को भी एक बैठक होने वाली थी, लेकिन तीन हफ्ते से ये बैठकें टलती ही जा रही है। मसला ये बताया जा रहा है कि भाजपा मंत्रिमंडल के बचे हुए स्थानों में ज्यादा से ज्यादा अपनी पार्टी के मंत्री होने की मांग कर रही है। कहा जा रहा है कि भाजपा का कहना है कि मंत्रालय भले ही बराबर बांटे जाए, लेकिन मंत्री भाजपा के ही ज्यादा होने चाहिए। आपको बता दें कि बिहार के मंत्रिमंडल में ज्यादा से ज्यादा 36 मंत्री हो सकते हैं। इनमें से अभी 14 स्थान भरे जा चुके हैं। फिलहाल बिहार के मंत्रिमंडल में भाजपा के साथ जेडीयू के 5, विकासशील इंसान पार्टी का एक और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा का एक मंत्री है। जेडीयू के मेवालाल चौधरी को शिक्षा मंत्रालय दिया गया था, लेकिन पदभार संभालने के कुछ ही घंटों बाद उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया था। उनके इस्तीफे की क्या वजह रही, इसके बारे में हमारा चैनल बहुत सारी डिटेल वीडियोस बना चुका है। आपको बता दें कि भाजपा की ज्यादा की ये मांग सिर्फ मंत्रिमंडल तक ही सीमित नहीं है। इस चीज की चर्चा विधान पार्षद की सीटों को लेकर भी हो रही है। भाजपा विधान पार्षद में भी अपनी बहुमत मांग रही है। विधानसभा में तो जेडीयू सीटों की संख्या के मामले में छोटे भाई के कद पर आ ही चुकी है, लेकिन अब विधान परिषद में भी उसके बड़े भाई की भूमिका दांव पर आ गई है। बिहार विधानसभा परिषद में 75 सीटें हैं, जिनमें जेडीयू की 23, भाजपा की 18, राजद की 6, कांग्रेस की 4, सीपीआई की 2, निर्दलीय की 2 और हम और वीआईपी की एक एक सीट है। इन 75 में से 18 सीटें अभी रिक्त पड़ी हैं। इन 18 में से 12 सीटें मनोनयन कोटे की है, 4 स्थानीय निकाय की, 2 विधानसभा कोटे की है।
आपको बता दें कि ये खबरें आ रही है कि भाजपा इन 18 सीटों में से 10 सीटों की मांग कर रही है। अब आप जरा क्रोनोलॉजी समझिए। पहले बहुमत हासिल की, फिर मुख्यमंत्री पद सहयोगी दल को दे दिया, उसके बाद पहले मंत्रिमंडल में अपना कद ऊंचा करने की कोशिश की, विधानसभा में स्पीकर अपनी पार्टी के विधायक को बना दिया और अब विधान परिषद में भी ज्यादा से ज्यादा सीटें पाना चाह रही है। मतलब भाजपा एक सहयोगी दल की तरफ बिहार में आई थी और अब यहाँ की एक वक्त की लीडिंग पार्टी को काफी पीछे छोड़ चुकी है। समझ रहे हैं ना आप? खैर, देखना अब यह होगा कि भाजपा हर सदन में अपनी जो बहुमत चाह रही है, अपने इस मंसूबे में वो कितना कामयाब होगी। इस खबर में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग भी पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे खड़े हैं वरुण झा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।